Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, ताजा ताजा खबरों वाले ताजा ताजा सवालों के साथ एक बार फिर से आपके साथ जुड़े हैं। आप सभी जानते हैं कि एनटीए कुछ Current Affairs के सवाल, टिपिकल Current Affairs के सवाल सितंबर 2020 वाले एग्जामिनेशन में पूछ रहा है और इसीलिए आने वाले एग्जामिनेशंस के लिए आपको प्रिपेयर करने के लिए हम आपके साथ कुछ डिस्कस करेंगे ऐसे ही सवाल जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है फॉर the upcoming examinations. तो Paper 1 Current Affairs पहले भी आपके साथ डिस्कस किए, दो पार्ट पहले आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस हो चुके हैं और थर्ड पार्ट जो है वो आज हमें आपके साथ डिस्कस करना है। तो आइए फ्रेंड्स डिस्कशन स्टार्ट करते हैं आज के Paper 1 Current Affairs Part 3 के ऊपर। आगे बढ़ने से पहले जल्दी से आपको एक बार हमारे कोर्सेज के बारे में बता देते हैं। तो Paper 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए मिनी कॉम्बो पैक या फिर कंप्लीट कॉम्बो पैक आप ले सकते हैं। Paper 2 Commerce के लिए फ्री स्नैपशॉट नोट्स हैं, unit wise explained past papers हैं, एनटीए वाले फॉर्मेट में टेस्ट सीरीज है, सभी यूनिट्स का वीडियो कोर्स है, सभी कोर्सेज का कॉम्बो भी अवेलेबल है और केवल प्रैक्टिकल यूनिट्स में दिक्कत है उसका कोर्स भी ले सकते हैं। Paper 1 Paper 2 दोनों का कॉम्बो भी ले सकते हैं और 15% ऑफ वीडियो कोर्सेज पे लेने के लिए एनटीए नेट प्रोमो कोड भी आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। Which state UT has launched India's first online waste management platform recently? तो एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पीपल एनवायरनमेंट से जुड़ा हुआ। आपको इसे याद करना है कि हमारी जो आंध्र प्रदेश स्टेट है ना, उसने अभी recently online waste management platform जो है वो शुरू किया। तो ऑनलाइन तरीके से हम वेस्ट की मैनेजमेंट करने वाले हैं, डिजिटल टेक्नोलॉजीज का सहारा लेने वाले हैं अपने टॉक्सिक वेस्ट को डिस्पोज ऑफ करने के लिए। तो आंध्र प्रदेश यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर बनेगा। अगला सवाल एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आपके लिए। World's first yoga university outside India, Vivekananda Yoga University was located in which city? तो वर्ल्ड की पहली योगा यूनिवर्सिटी जो कि इंडिया के बाहर है, विवेकानंद योगा यूनिवर्सिटी, कौन सी सिटी में खोली गई है? ये सवाल आपसे पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और आपको याद करना है कि ये जो यूनिवर्सिटी खोली गई है आपकी, ये लॉस एंजलिस में खोली गई है और इसीलिए आपका आंसर इस सवाल का ऑप्शन नंबर 1 होने वाला है। अगले सवाल पे बढ़ते हैं जी। Recently the parliament passed the triple IT amendment bill. The bill provides national importance tag to how many new institutions? तो ट्रिपल आईटी के बारे में आप सभी जानते होंगे जी, Indian Institutes of Information Technology. तो इनको लेकर पार्लियामेंट ने एक बिल पास किया है और उसके अंदर नेशनल इंपॉर्टेंस का टैग प्रोवाइड किया है हमारे ट्रिपल आईटीज को। आपसे पूछ रहे हैं कितने ट्रिपल आईटीज को ये टैग अभी प्रोवाइड किया गया है। तो my dear friends, हमारे 5 ट्रिपल आईटीज को ये टैग अभी प्रोवाइड किया है as per the triple IT laws amendment bill 2020। और ये 5 ट्रिपल आईटीज जो हैं उनके नाम है सूरत, भोपाल, भागलपुर, अगरतला और रायचूर। इनको ये जो टैग है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने प्रोवाइड किया है।
चलिए अगला सवाल हमारे पास है, second BIMSTEC disaster management exercise. Sir BIMSTEC क्या है? बिम्स्टेक आपकी एक कॉपरेशन है, एक एग्रीमेंट है साउथ एशियन और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के बीच में कोलेबोरेशन को लेकर। काफी सारे एरियाज में कोलेबोरेशन यहाँ पे हो रहा है। इंडिया है, काफी सारी और कंट्रीज हैं इसके अंदर आपकी जुड़ी हुई। बे ऑफ बंगाल से जो आपकी कंट्रीज मेनली लगती हैं वो इसके अंदर आती हैं, और यहाँ पे कंट्रीज ने मिलकर एक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज यहाँ पे कंडक्ट करी थी। तो ये कौन सी स्टेट में कंडक्ट करी थी ये आपसे पूछा जा रहा है, और ये जो एक्सरसाइज है ये उड़ीसा के अंदर यहाँ पे आपकी ऑर्गेनाइज की गई थी, और इसलिए आपका आंसर ऑप्शन नंबर वन बन जाएगा। तो हमारी बिम्स्टेक की फुल फॉर्म है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. South Asia और साउथ ईस्ट एशियन सेवन नेशंस हैं इसके अंदर जो कि इसके अंदर कोलैबोरेट आपके कर रहे हैं। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। Name the Indian city which is going to host the 108th Indian Science Congress in 2021 based on the theme Science and Technology for Sustainable Development with Women Empowerment. तो my dear friends, जो 108वां एडिशन है ना इंडियन साइंस कांग्रेस का, वो आपका होने वाला है पुणे के अंदर, और इसीलिए आपका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर बन जाएगा। अगला सवाल हमारे पास है, What is the rank of India in World Economic Forum's Global Energy Transition Index 2020 which was topped by Sweden? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हमारे global energy transition index release करता है, उसके अंदर इंडिया का रैंक क्या है ये आपको बताना है। इस लिस्ट को जो टॉप किया था वो हमारे स्वीडन ने किया था। इंडिया जो है उसका रैंक पीछे है, इंडिया का रैंक यहाँ पे 74 है। क्या देखता है ये इंडेक्स? ये एक इंडेक्स जो है ये हमारे कॉम्पोजिट स्कोर है 40 इंडिकेटर्स का, जो कि देखता है कि हमारी जो कंट्रीज हैं कितनी रेडी हैं ट्रांजिशन के लिए to a secure, sustainable, affordable and inclusive future energy system. Energy हम सभी को चाहिए काम करने के लिए, बट एनर्जी ऐसे प्रोड्यूस हो जो कि एनवायरमेंटली सस्टेनेबल हो, अफोर्डेबल हो और सबको वो एनर्जी पहुंचाई जा सके। तो इंडिया इसमें पीछे चल रहा है, सेवेंटी फोर्थ रैंक है जी इंडिया का इसके अंदर। अगला सवाल है, which European city is to host the United Nations Climate Summit 26th Conference of Parties COP26 in November 2021? Option है बर्लिन, ग्लासगो, जेनेवा, लंदन। तो माय डियर फ्रेंड्स, नवंबर 2020 वाली जो कॉन्फ्रेंस होने वाली थी ना, उसे पूरा एक साल बढ़ा दिया है। पहले ये आपकी ग्लासगो के अंदर नवंबर 2020 के अंदर होने वाली थी, ग्लासगो आपका स्कॉटलैंड के अंदर है। अब कोविड नाइनटीन के चलते इसे रीशेड्यूल कर दिया, पोस्टपोन कर दिया। अब ये आपकी नवंबर 2021 के अंदर जो है वो कंडक्ट कराई जाएगी। सीओपी 25 जो थी आपकी वो मैड्रिड स्पेन के अंदर 2019 में हुई थी। तो आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू ग्लासगो।
अगला सवाल है, What is India's rank in Environment Performance Index 2020 released jointly by Yale University and Columbia University? और इसके अंदर फर्स्ट रैंक जो है वो हमारे डेनमार्क का आया। तो एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2020 में इंडिया का रैंक क्या है ये आपको बताना है। 168, 175, 129 या फिर 87। तो my dear friends, India का जो रैंक है वो पीछे ही है इसके अंदर, और इसके अंदर जो इंडिया का रैंक आया है वो 168 आया है आउट ऑफ 180 कंट्रीज। तो इंडिया कितना पीछे चल रहा है according to this index with regard to environment performance. तो चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। Which country is the largest contributor of e-waste in 2019 as per the UN's Global E-Waste Monitor 2020 report? तो ई-वेस्ट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारे लिए, और यूएन की जो ग्लोबल ई वेस्ट मॉनिटर 2020 रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग हमारी जो कंट्री जिसने सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट किया ई वेस्ट को 2019 के अंदर, उसका नाम है चाइना। चाइना ने सबसे ज्यादा आपका ई वेस्ट जो है वो जनरेट किया है। China is the biggest contributor followed by United States and उसके बाद आता है हमारा इंडिया। तो इंडिया की पोजीशन यहाँ पे थर्ड है, टॉप पे है हमारा चाइना। अगला सवाल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। PM Modi inaugurated the Asia's largest solar power project Rewa Ultra Mega Solar Power Project in which state? Gujarat, Rajasthan, Uttar Pradesh या फिर मध्य प्रदेश। तो my dear friends, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने एशिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट रेवा के अंदर मध्य प्रदेश के अंदर जो है वो अभी रिसेंटली इनोग्रेट किया है, और इसीलिए इसका आंसर आपका होने वाला है ऑप्शन नंबर 4 मध्य प्रदेश। और इस हमारे प्रोजेक्ट को वर्ल्ड बैंक ग्रुप का प्रेसिडेंट अवार्ड भी मिला है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये प्रोजेक्ट हमारे लिए बन जाता है। एशिया का सबसे बड़ा सोलर पावर का प्रोजेक्ट है ये हमारा रेवा प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के अंदर। तो आते हैं अगले सवाल पे। Central government targets to achieve dash percent of gross enrolment ratio in higher education by 2035। तो क्या टारगेट है जी सेंट्रल गवर्नमेंट का कि हमारे हायर एजुकेशन के अंदर कितने परसेंट लोग जो हैं एनरोल्ड हो जाएं, कितनी जीआर रेशियो हम टारगेट कर रहे हैं, 30, 40, 35 या फिर 50%। तो सीधा सीधा सवाल है, इसका आंसर आपका क्या बनने वाला है? इसका आंसर आपका बनने वाला है जी ऑप्शन नंबर 4, 50%। तो आप सभी जानते हैं कि हमारा जो एस डी जी फोर है वो भी डील करता है आपके इस एस्पेक्ट से एजुकेशन को बढ़ाने के लिए, और हमारी जो नई पॉलिसी है एजुकेशन से जुड़ी हुई वो भी इस कंटेक्स्ट में बात करती है। तो कहा जी हम एम कर रहे हैं कि हायर एजुकेशन के अंदर हम 50% ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो अचीव कर लें by 2035 with the addition of 3.5 crore seats. तो आपको ये याद रखना है, 50% टारगेट है बाय 2035 फॉर हायर एजुकेशन।
अगला सवाल बहुत ही सीधा आसान सवाल है। Department of Telecom India has recently taken over the process to issue and manage the allocation of IMEI. What does IMEI stand for? IMEI की फुल फॉर्म क्या है? Indian Mobile Equipment Identity, International Mobile Equipment Identity, Indian Multimedia Equipment Identifier या फिर इंटरनेशनल मल्टीमीडिया इक्विपमेंट आइडेंटिफायर। तो my dear friends, जो हमारा IMEI number होता है, आप सभी के फोन का जो है ना एक IMEI number होता है, उस IMEI की फुल फॉर्म क्या होती है ये आपसे पूछा जा रहा है जी। उसकी फुल फॉर्म होती है international mobile equipment identity number. आप सभी का ये नंबर होता है, 15 डिजिट का सीरियल नंबर होता है आपके सभी मोबाइल डिवाइसेस का। इसकी फुल फॉर्म आपको याद रखनी है। और अब डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम ने कहा है कि ये सारा प्रोसेस जो है हम देखने वाले हैं, तो आपको याद रखनी है इसकी फुल फॉर्म। चलो अगला सवाल है, in the context of guidelines amid the COVID-19 pandemic, spitting in public places has been made a punishable offense with fine under which act? अब कोविड नाइनटीन के चलते हमने फाइन लगा दिए कि अगर कोई पब्लिक प्लेसेस में थूकता हुआ मिला तो उस पर ये फाइन लग जाएगा, पनिशेबल ऑफेंस हो चुका है ये। तो कौन से एक्ट के अंदर हुआ ये आपसे पूछा जा रहा है जी। तो my dear friends, ये जो है हमारे डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंदर एक पनिशेबल ऑफेंस बना दिया गया और इसीलिए इसका आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर टू। तो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने हमारी जो गाइडलाइंस इशू करी है उसके अंदर स्पिटिंग को एक पनिशेबल ऑफेंस बनाया है under the disaster management act of 2005। अगर आप इसके ऑर्डर्स को फॉलो नहीं करते, इस बात को नहीं मानते, तो आप पे पेनल्टी और इम्प्रिजनमेंट तक भी यहाँ पे हो सकती है। चलिए फ्रेंड्स, तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, what is the colour of the strip to be affixed in all B S six compliant four wheeled motor vehicles. तो जो B S six compliant four wheel motor vehicles होने वाले हैं ना, उस पर कौन से कलर की स्ट्रिप लगाने वाले हैं? बी एस सिक्स नॉर्म्स के बारे में तो आप सभी जानते हैं ना जी, भारत स्टेज नॉर्म्स हैं, पोल्यूशन से जुड़े नॉर्म्स आप इन्हें कह सकते हैं कि हमारे जो मोटर व्हीकल्स हैं हम उसके अंदर अब एडवांस स्टेज पे बढ़ रहे हैं कि उसके अंदर से जो अब इक्विपमेंट लगेंगे, जो इंजन लगेंगे, जो उनके अंदर फ्यूल इस्तेमाल होगा, अब वो ऐसा इस्तेमाल होगा जिससे पोल्यूशन हमारा कम हो जाएगा। और ऐसे सभी व्हीकल्स जो कि बी एस सिक्स नॉर्म्स को कंप्लाई करेंगे उनके ऊपर ग्रीन कलर का जो स्टिकर है वो यहाँ पे मैंडेटरी किया गया कि ग्रीन स्ट्रिप जो है वो लगाई जाएगी हमारे व्हीकल्स के ऊपर, ये बताने के लिए कि ये हमारे बी एस सिक्स कंप्लायंट व्हीकल्स हैं। तो आपका आंसर होने वाला है जी ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए फ्रेंड्स, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, फिफ्टींथ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन हमारे पास है जी, theme of earth day 2020। Earth day 2020 की क्या थीम है? Sustainable development, climate action, renewable future या फिर क्लाइमेट रेजिलियंस। तो my dear friends, आप सभी जानते हैं कि आपका जो अर्थ डे है 22 अप्रैल को हर साल मनाया जाता है और 22 अप्रैल 2020 को जो इसकी थीम रखी गई थी वो रखी गई थी आपकी क्लाइमेट एक्शन, इसीलिए आपका आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू बनेगा। तो my dear friends, यहाँ पे पंद्रह सवाल आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं, दस सवाल और अभी हमें आपके साथ डिस्कस करने हैं। अगर आपको हमारे सवाल पसंद आ रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को एक बार से जरूर से लाइक कर देना, ताकि हमें पता लग जाए कि आप हमारी वीडियोस को एंजॉय कर रहे हैं, आपको कुछ नया सीखने को यहाँ से मिल रहा है। चलिए अगला सवाल हमारे सामने, Which country's railways has set up the world's first solar power plant to directly power the overhead line? तो कौन सी कंट्री की रेलवे ने पहला ऐसा वर्ल्ड का सोलर पावर प्लांट लगाया है जिसमें जो डायरेक्टली ओवरहेड लाइन होती है ना, जो ट्रेन्स के ओवरहेड एक लाइन चल रही होती है जिसके थ्रू हमारी ट्रेन्स कनेक्टेड होती हैं और इलेक्ट्रिक ट्रेन जिससे हमारी चलती हैं, उसे हम सोलर पावर से जो है कनेक्ट करने वाले हैं। ऐसा कौन सी कंट्री ने पहला प्लांट लगाया? तो my dear friends, ये जो कंट्री है ना, ये और कोई नहीं है बल्कि हमारी इंडिया ही है। इंडिया ने ही पहला ऐसा सोलर प्लांट लगाने की बात करी है और इसलिए आपका आंसर जो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू इंडिया होने वाला है। तो बोला गया such a power plant has been established at Bina traction substation in Madhya Pradesh. तो ये my dear friends आपको याद रखना है। चलिए तो my dear friends बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है dash is an exam for grant of scholarships and admissions to foreign students for studying in select Indian universities under the Study in India program. तो कौन सा एग्जाम जो है हमारे फॉरेन स्टूडेंट्स को क्लियर करना पड़ेगा अगर वो इंडियन यूनिवर्सिटीज में पढ़ना चाहते हैं as per the Study in India program. तो my dear friends, ये जो एग्जाम उन्हें देना पड़ता है उस एग्जाम का नाम है इंडसैट। इंडसैट एग्जाम क्लियर करोगे तभी आप इंडिया में पढ़ सकोगे। जी मैट, कैट और क्लैट तो आपके कुछ और तरीके के एग्जाम है, यहां से रिलेवेंट ही नहीं है और आसानी से आप मार्क कर सकते थे आपका आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन। चलिए आते हैं अगले सवाल पे। IIT Mandi Himachal Pradesh has developed a high speed MRAM. सवाल तो आप समझ ही चुके होंगे। एमरैम की फुल फॉर्म क्या है ये बताओ। रैम की फुल फॉर्म तो आप सभी को पता है, आप एमरैम की फुल फॉर्म बताओ। क्या मैसिव रैंडम एक्सेस मेमोरी है, क्या मैग्नेटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी है, क्या मेगा रैंडम एक्सेस मेमोरी है, या फिर ये मार्जिनल रैंडम एक्सेस मेमोरी है? सर एमरैम के बारे में हम जानते हैं, एमरैम हमारी मैग्नेटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी है और इसीलिए आपका जो आंसर है ऑप्शन नंबर टू होने वाला है। सर ये जो एमरैम है ये कुछ बेहतर है। हाँ जी, एमरैम जो है आपकी बहुत फास्ट है, एनर्जी एफिशिएंट है, एनर्जी बचाती है और ज्यादा डाटा ये आपका स्टोर कर सकती है as compare to existing data storage technologies. चलिए तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। According to a recent report by Greenpeace India, which of the following is correct? तो ग्रीन पीस इंडिया की एक रिसेंट रिपोर्ट आई है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आपको बताना है। Jharia in Jharkhand is the most polluted city in India.
Lunglei in Mizoram is the least polluted city in the country, both are correct या फिर नन इज करेक्ट। तो बेसिकली पोल्यूशन की बात चल रही है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। देखिए जितनी भी रिपोर्ट्स आएंगी ना सब अलग-अलग चीजें बताएंगी, कौन पोल्यूटेड है कौन नहीं है। तो इस रिपोर्ट ने क्या बताया, इस रिपोर्ट ने बताया कि आपकी झरिया झारखंड के अंदर आपकी मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है इंडिया में, और आपकी मिजोरम के अंदर लुंगलेई जो है वो आपकी लीस्ट पॉल्यूटेड सिटी है। एज पर द रिपोर्ट, देखिए रिपोर्ट के अंदर क्या खतरनाक बात बोली गई, 6 of the top 10 polluted cities are in Uttar Pradesh comprising Noida, Ghaziabad, Bareilly, Allahabad, Moradabad and Firozabad. तो उत्तर प्रदेश आपका सबसे ज्यादा पोल्यूटेड है as per this particular report. इस क्वेश्चन का आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर 3। बढ़ते हैं अगले सवाल पे। Dada Saheb Phalke International Film Festival Awards 2020 announced in Mumbai, Maharashtra. Best actor award was bagged by. Best actor award यहां पे किसको मिला था आपको ये बताना है। ऋतिक रोशन, शाहरुख खान, सलमान खान, अजय देवगन, किसे यहाँ पे आपका बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है? देखिए ये अवार्ड से सवाल एग्जामिनेशन में पहले भी पूछ चुके हैं और इस बार भी पूछ सकते हैं। बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड है ना वो हमारे ऋतिक रोशन को यहाँ पे मिला है और इसीलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर 1 होने वाला है। Hrithik Roshan has bagged the best actor award for the film Super 30। Super 30 film के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड यहाँ पे उन्हें मिला है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, according to World Air Quality Report 2019 compiled by IQ Air Visual, which Indian city is ranked as the most polluted city in the world? इनमें से कौन सी इंडियन सिटी जो है वो मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है in the world as per the World Air Quality Report 2019? Ghaziabad, Mumbai, Kanpur या फिर बेंगलोर। देखिए my dear friends, इस रिपोर्ट ने बताया है कि हमारी जो वर्ल्ड की सबसे ज्यादा पोल्यूटेड इंडियन सिटी है उसका नाम हमारा है Ghaziabad. Ghaziabad national capital region के अंदर दिल्ली के पास है आपका गाजियाबाद, और ये most polluted city in the world है, ऐसा इस रिपोर्ट ने कहा है। और यहाँ पे ये भी बोला गया India was the fifth most polluted country in 2019। 2019 में इंडिया पांचवी सबसे ज्यादा पोल्यूटेड कंट्री था, ऐसी बात भी यहाँ पे बोली गई है। तो आंसर आपका है जी ऑप्शन नंबर 1 गाजियाबाद। अगले सवाल पे आ गए। In a bid to promote the usage of solar energy, CSIR's Central Mechanical Engineering Research Institution has developed world's largest solar tree. World का लार्जेस्ट सोलर ट्री जो है यहाँ पे इन्होंने डिजाइन किया है और आपको बताना है इसे कहाँ पे इंस्टॉल किया गया है। अगर आपसे पूछें जी वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर ट्री कहाँ पे लोकेटेड है, कहाँ पे इंस्टॉल्ड है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? आपका आंसर होना चाहिए वेस्ट बंगाल के अंदर। हमारे सीएसआईआर के मैकेनिकल इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर ट्री डेवलप किया है, दुर्गापुर वेस्ट बंगाल के अंदर इसे इंस्टॉल किया गया है और इसलिए आंसर आपका है ऑप्शन नंबर 2।
तो बढ़ते हैं अगले सवाल पे। According to a recent study, dash pollution is the third highest cause of death among all health risks just above smoking. बताइए जी किस पॉल्यूशन से जो है काफी ज्यादा डेथ हो रही है? Third highest cause of death हमारा कौन सा पोल्यूशन बन चुका है? स्मोकिंग से भी ऊपर आ गया ये, स्मोकिंग से भी आपका ऊपर आ चुका है, कौन सा पोल्यूशन है ये? तो ये my dear friends आपका है एयर पोल्यूशन। ग्लोबली बताया गया कि एयर पोल्यूशन बहुत तेजी से बढ़ रहा है, एयर पोल्यूशन से काफी ज्यादा रिस्क है एंड इससे डेथ भी आपकी हो सकती है। अगर मान लीजिए आपको कोई इससे दिक्कत हो जाती है, आपके लंग्स में कोई दिक्कत हो जाती है या फिर आप कुछ हार्मफुल चीजों को अनहेल कर लेते हैं तो उससे आपकी डेथ भी हो सकती है या फिर काफी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, और इसीलिए आपका आंसर यहाँ पे है ऑप्शन नंबर ए एयर। चलिए तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। The Ministry of Electronics and Information Technology has announced that Government of India bans 59 Chinese mobile apps which are prejudicial to sovereignty and integrity of India. तो यहाँ पे प्रीजुडिशियल है हमारी ये वाली एप्स और इसीलिए इन्हें बैन कर दिया। सर ये प्रीजुडिशियल क्या होता है? मतलब हमारे अगेंस्ट जा रही हैं ये और इसीलिए इनको बैन किया गया है। Invoking the powers under which section of the Information Technology Act, ये आपको बताना है। तो कौन से IT act के सेक्शन के अंदर हमारी इन एप्स को यहाँ पे बैन किया गया है? क्या 66 है या 69A है या 77 है या फिर 51 है? बहुत न्यूज में रहा है ये और आपको ये याद रखना है, पता होना चाहिए कि आपके section 69A of the IT act के अंदर हमारी मिनिस्ट्री ने इन ऐप्स को बैन कर दिया है हमारी इंडिया की सॉवरेनिटी इंटीग्रिटी को ध्यान में रखते हुए, और इसीलिए आपका जो आंसर है वो बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2। चलिए जी तो बढ़ते हैं आज के आखिरी सवाल की तरफ। आखिरी सवाल जुड़ा है आपके IT initiative से। A calling application named as Catchup has been launched by the social media major WhatsApp, Facebook, Twitter या फिर इंस्टाग्राम। ये जो कैचअप एप्लीकेशन है ना कॉलिंग की, इसे हमारे फेसबुक ने लॉन्च किया है और इसीलिए आपका आंसर यहाँ पे होने वाला है ऑप्शन नंबर 2 फेसबुक। तो thank you my dear friends, ये था हमारा आज का डिस्कशन। अगर आपको ये डिस्कशन पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक करके अपना प्यार दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। हमारे साथ रेगुलर जुड़ने के लिए फेसबुक और टेलीग्राम को फॉलो कीजिए और आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें मेल या फिर व्हाट्सएप या फिर कॉल भी कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे और हमारे कोर्सेज के बारे में और जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट everstudy.co.in visit कर सकते हैं और हमारी फ्री लर्निंग ऐप भी गूगल प्ले स्टोर से अपने एंड्रॉइड मोबाइल फोन्स पे डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you, bye bye, take care and all the best.